नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel ज्योतिष साइट में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे sapne mein prasad lena, sapne mein prasad khana, sapne mein prasad milna और sapne mein prasad batna और sapne mein prasad kharidna, इन सब का मतलब क्या होता है। तो सपने में इन सब का मतलब जानने से पहले आप सभी मित्रों से निवेदन करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे और आप सपने के बारे में सबसे पहले जानकारी प्राप्त कर सकें। मित्रों, सपना हर किसी व्यक्ति को आता है, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो। सपना हमें हमारे भविष्य की ओर कुछ न कुछ इशारा करके बताते हैं कि हमारा भविष्य कैसा रहने वाला है। एक सपना एक से अधिक बार आए तो समझ लो उसका फल अवश्य मिलने वाला है। चलो मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको sapne mein prasad की व्याख्या बताते हैं। नंबर एक, अगर आप सपने में प्रसाद लेते हुए देखते हैं तो बहुत ही शुभ सपना है। यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाला समय आपका बहुत सुख शांति भरा होने वाला है। आपके जीवन में तरक्की हो सकती है, उन्नति हो सकती है और जिस देवता का आप प्रसाद ले रहे हो वह देवता आप प्रसन्न है। इसका एक अर्थ और भी हो सकता है। हो सकता है कई बार ऐसा देखा गया है कि लोग प्रसाद बांटने के लिए मानता मान देते हैं लेकिन बांटते नहीं हैं, तो ऐसा सपना दिखाई देता है। नंबर दो, अगर आप sapne mein prasad खाते हुए देखते हैं तो इसका मतलब यह होगा कि आपका स्वास्थ्य अगर ख़राब चल रहा है तो बहुत जल्द ठीक होने वाला है। आपके साथ में जो परेशानियां चल रही हैं वो अब ख़त्म होने वाली हैं। साथ ही साथ इसका एक अर्थ और भी देखा गया है कि अगर आप कोई व्यापार, नौकरी, धंधा कर रहे हो तो उसमें उन्नति भी हो सकती है। तीसरा सपना यह है कि sapne mein prasad milna। sapne mein prasad, जैसे आप कहीं जा रहे हो और आपको कोई बुला के प्रसाद दे रहा है तो यह भी बहुत ही शुभ सपना है। यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि बहुत जल्द ही आपके जीवन में कोई अच्छी खुशियाँ आने वाली है। आपका या तरक्की हो सकता है या उन्नति हो सकता है या आपके जो काम बिगड़े हैं बहुत जल्द बनने वाले हैं। परमात्मा का आशीर्वाद इस तरीके से होता है, आपको इशारा के रूप में प्रसाद मिलने के रूप में दिया जाता है कि परमात्मा आपका प्रसन्न है और आपका जो काम बिगड़ा है वो अब बनने वाला है। चौथा नंबर है, अगर आप सपने में खुद को प्रसाद बांटते हुए देखते हो तो यह भी सपना बहुत ही शुभ सपना है। यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि बहुत जल्द ही आप अपने जीवन में तरक्की करने वाले हो, उन्नति करने वाले हो और परमात्मा का आप पर बहुत आशीर्वाद है।
पांचवा सपना है कि sapne mein prasad kharidna. कई बार देखा गया है कि लोग मंदिर जाते हैं सपने में और वहाँ भगवान को चढ़ाने के लिए प्रसाद खरीदते हैं, ऐसा सपना दिखाई देता है। तो इसका अर्थ यह होगा कि बहुत जल्द ही आप अपने सपने में जो देखा है उसका फल आपको मिलने वाला है। इसका अर्थ यह होता है आपके मान सम्मान में वृद्धि होने वाली है, आप अपनी नौकरी धंधा में तरक्की करने वाले हो। और इसका एक अर्थ ये भी देखा गया है कि हो सकता है आप कहीं मानता माने हो, भूल गए हो, तो उस देवी देवता का मानता आप पूरा कर दे। वह देवी देवता प्रसाद खरीदने के माध्यम से आपको दिखाई दे रहे हैं, दिखा रहे हैं कि आप ये मानता भूल गए हो, उसको याद करके मानता को पूरा करो। यह सपना अच्छा ही सपना है, बुरा सपना नहीं है। ऐसा सपना बहुत ही भाग्यशाली व्यक्तियों को आता है। तो बोलो जय श्री कृष्ण, जय माता दी। धन्यवाद।